Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं। पर्टिकुलर न्यूज़ को UPSC प्रीलिम्स और मेंस के बेसिस पर कैसी पूछी जा सकती है वो भी हम डिस्कस करते हैं। बट कल से यहाँ पर लगातार तीन दिन से बहुत ज़्यादा heavy rain, power cut, network signals ये सब डैमेज हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा वर्स्ट सिनारियो में आपको कुछ इमेजेस दिखाता हूँ, ठीक है। और अभी ये कल रात से नेटवर्क आए हैं और मैं ये इंश्योर करता हूँ कि जल्दी से जल्दी आपको जो बैकलॉग है वो भी आपका कंप्लीट हो जाए। कुछ देखिए ऐसी सिचुएशन हो रही है, राइट, इतना ज़्यादा वर्स्ट सिनारियो है, इवन घरों के अंदर तक पानी जा चुका है, राइट। ये देखिए बहुत वर्स्ट यहाँ पर सीन है, वर्स्ट सिनारियो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, डैमेज बहुत ज़्यादा है, नेटवर्क नहीं है। और ये है फर्स्ट पोस्ट की पोस्ट है नाइनटीन्थ अक्टूबर की। नाइनटीन्थ अक्टूबर तक उत्तराखंड में चौंतीस dead and five missing, Nainital का top, pray for everyone safety and tweets PM. तो इतना ज़्यादा वर्स्ट सिनारियो देखने को मिला है, तभी ये कल का जो न्यूज़पेपर है वो हम अपलोड नहीं कर पाए। बट कोई इश्यू नहीं है, आज के जो पूरे नोट्स को एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले Indian teams meet Taliban deputy PM. Maharashtra ने फॉर्म सोल्ड करती हुई पाई गई एक जेनेटिकली मॉडिफाइड कंटामिनेटेड राइस। ये क्या है? बुद्धिस्ट टूरिस्ट सर्किट बनाया जा रहा है कुशीनगरा में, जहां महापरिनिर्वाण अचीव किया था गौतम बुद्ध ने। और ऐसे ही पूरे न्यूज़पेपर में बहुत सारी न्यूज़ हैं जो हम करने वाले हैं। जैसे मैं कहूँगा एडिटोरियल्स की बात करूँ तो बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने को हैं कि सबसे पहले तो वही है जीएम क्रॉप्स ऐसे कंटामिनेटेड गई कैसे, और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो ट्वेंटी सिक्स्थ है वो क्या है और उसमें कौन से कौन से मैकेनिज्म नए हैं उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। But without moving further Telegram application download कर सकते हैं। सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, क्योंकि अगर आप सिर्फ प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं UPSC के लिए तो वो सही नहीं है। आपको मेंस की तैयारी करनी है सबसे पहले, मेंस प्लस प्रीलिम्स, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि प्रीलिम्स अलग मेंस अलग, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, डेली के बेसिस पर आपको फ्री में इस पीआर पब्लिकेशन टेलीग्राम ग्रुप में आपको UPSC मेंस क्वेश्चन आपको दे दिया जाता है। उसके साथ साथ पेड यूजर की जो आंसर राइटिंग होती है वो भी हम शेयर कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं आप भी हमारे साथ पीआर पब्लिकेशन के साथ अपनी UPSC की तैयारी करना, तो date wise current notes, daily answer writing, six to twelfth notes, phone guidance आपको सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ के प्लान में मिल जाएंगी। तीनों प्लान लाइफ टाइम रहेंगे नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर देनी है। साथ में ही हमारा हड़प्पा बैच चल रहा है एंशिएंट हिस्ट्री के लिए। पीआर पब्लिकेशन एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, एंशिएंट हिस्ट्री के ज्वाइन कीजिए, प्रीवियस पीडीएफ, पूरे चैप्टर्स, मतलब पूरे एंशिएंट हिस्ट्री के notes, NCERT plus reference book plus videos आपको मिल जाएंगी पीआर पब्लिकेशन की एप्लीकेशन में। नाउ सबसे पहले न्यूज़ है, देखिए अफगानिस्तान में जब से तालिबान का कब्जा हुआ है, ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस देखने को मिला है। तो इंडिया ने इस पर आवाज़ भी उठाई है कि पर्टिकुलर हमें कोई भी अगर इंटरनेशनल लेवल पे इंस्टीट्यूट है, अगर कहीं पर भी डिबेट होता है तो हमें अफगानिस्तान में ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की बात करनी चाहिए। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस या ह्यूमैनिटेरियन एड की मतलब क्या होता है कि वहाँ के लोगों को बेसिक उनके फंडामेंटल राइट मिलने चाहिए, विमेंस को अलाउड होना चाहिए, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस करने की बात की। तो अभी क्या हुआ, जो मेंबर हैं तालिबान सरकार के उनको मॉस्को बुलाया गया। इंडिया ने भी ज्वाइन किया टेन नेशन स्टेटमेंट, भारत से भी बहुत सारे ऑफिशियल्स हमारे गए। इंडियन टीम का मतलब ऐसा नहीं है भारत की टीम चले गई, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी ये नहीं गए, हमारे ऑफिशियल्स गए, जो डिप्लोमेट्स हैं वो गए कि पर्टिकुलर हमने वहाँ के डेप्यूटी जो प्राइम मिनिस्टर हैं अब्दुल सलाम हनाफी, उनसे बात की गई हमारे ऑफिशियल्स द्वारा और ह्यूमैनिटेरियन एड देने की बात की गई वहाँ की जनता को, राइट। तो पूरे आर्टिकल में यही लिखा गया है, the Indian side finally express readiness to provide a wide range of humanitarian assistance to Afghan. इससे पहले भी this would be the first time India has officially announced aid for Afghanistan after the August 15 take over on Kabul by Taliban. पहली बार हम ह्यूमैनिटेरियन एड देने की भी बात कर रहे हैं जहां पर वीट, बार्ले ये सब चीज़ें होती हैं, ठीक है। हमारा फूड कंसाइनमेंट तो जाएगा जाएगा, उसके साथ जो मेडिकल कंसाइनमेंट है वो भी हम देंगे अफगानिस्तान को, राइट। अब इससे होगा क्या, देखिए इससे मेंस के बहुत सारे कुछ फ़ायदे आपको देखने को मिलेंगे। अब अफगानिस्तान में कहीं ना कहीं हम ह्यूमैनिटेरियन एड दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारी सॉफ्ट पावर बढ़ेगी, और जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के थ्रू भारत में टेररिज्म फैलाता था वो कहीं ना कहीं काउंटर किया जा सकता है, पहला पॉइंट। दूसरा, अफगानिस्तान ही एक ही हमारा, देखिए पाकिस्तान के लैंड रूट के थ्रू तो हम कुछ नहीं कर सकते, अफगानिस्तान एक खुद में अपना एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, तो वहाँ की लोकेशन को सरपास करते हुए, मतलब वहाँ की लोकेशन हमें कनेक्ट करती है सेंट्रल एशिया से, मिडिल ईस्ट एशिया से, राइट। तो ये हमारे दो फायदे हो सकते हैं जब भी हम ह्यूमैनिटेरियन एड की बात करेंगे। और दूसरा जो हमारी पास्ट की हिस्ट्री रही है कि ह्यूमैनिटेरियन एड हम उन वेस्ट कंट्री को देते आए हैं जहां पर भी ऐसे क्राइसिस चलते रहे हैं। तो तीन फ़ायदे मैंने आपको बता दिए कि अफगानिस्तान से अगर हम जब बात कर रहे हैं, डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर वहाँ की सरकार के लोगों से बात कर रहे हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशन बढ़ा रहे हैं, तो तीन मैंने आपके सॉल्यूशन बता दिए, तीन फ़ायदे आपको बता दिए जो इस पर्टिकुलर चीज़ से हो सकते हैं। बाकी आप भी कुछ सोच सकते हो, कॉमेंट बॉक्स में अपना आंसर लिख सकते हो। नाउ एक सबसे बड़ी न्यूज़ आई है, महाराष्ट्र की एक कंपनी है, यहाँ पर सस्पेक्ट ये बोला गया है कि जीएम कंटामिनेटेड राइस वो बेच रही है यूरोपियन कंट्रीज में।
सेंटर ने यानी कि केंद्र सरकार ने आइडेंटिफाई किया है Maharashtra based exporter as a source of broken rice flagged in European contaminated with genetically modification earlier in this year. 500 से ज़्यादा, मतलब एक्चुअल में अगर क्वांटिटी की बात करूं तो 500 टन कंसाइनमेंट देखने को मिले जो नॉन जीएमओ सर्टिफिकेशन थी बाय इंडिपेंडेंट एजेंसी। मतलब देखिए अगर मैं बात करूं चावल की, भारत में तो यार भारत तो भेज ही नहीं सकती ना जेनेटिकली मॉडिफाइड जो राइस है उसको, क्योंकि हमारे भारत में सिर्फ जो बीटी कॉटन है वो कॉमर्शियली अवेलेबल है, बाकी कोई कॉमर्शियली हम प्रिपेयर नहीं कर सकते। कहने का मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप होती क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने पूरा SCIENCE AND TECH के आर्टिकल इसमें पूरे दिए हुए हैं। जीएम मॉडिफाइड क्रॉप होती क्या है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। देखो सपोज ये क्रॉप है चावल की, अब ये चावल क्या हो रहा है, मान के चलो इसमें डिजीज़ हो जाती हैं, ये जैसे ही इसको काटा जाता है, फसल काटी जाती है, पंद्रह दिन के बाद ये ख़राब हो जाते हैं। सपोज इसमें कीड़े लग जाते हैं, ठीक है, लंबे समय तक सर्वाइव नहीं कर पाती है, पर्टिकुलर इसमें न्यूट्रिशन है नहीं इस चावल में। तो हमारे साइंटिस्ट क्या करते हैं, इस चावल की, इस चावल की, और एक चीज़ याद रखना, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के कभी जैसे एक जीएम क्रॉप आपने लगा दी, उसके बाद ऐसा नहीं कि खेत में से सीड आएंगे आप नई जीएम क्रॉप खरीदोगे, नहीं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप उगाने के लिए आपको सीड कंपनी से ही खरीदने पड़ेंगे। ऐसा नहीं होगा कि एक प्लांट उगा दिया। अब होगा क्या फिर, मैंने कहा इसमें इस चावल में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, अब हमारे साइंटिस्ट क्या करेंगे, पर्टिकुलर इसके जीन को मॉडिफाई करेंगे, ठीक है। जीन आप सबको पता है, जीन आपके में भी होता है, प्लांट्स में भी होता है, आपके कौन-कौन से डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो बताता है जीन। आपको कोई बीमारी हो रही है तो आपके प्रीवियस जीन हेरिडिटी के बेसिस पर होती है। तो साइंटिस्ट क्या करते हैं, एक टूल की मदद से उस जीन को रिप्लेस करते हैं और जो नया जीन है उसमें डाल देते हैं। नया जीन डालने से क्या होगा, इस नए चावल में न्यूट्रिशियस कंटेंट होगा, बीमारी नहीं होगी इस चावल में, पंद्रह से ज़्यादा दिन तक ये सर्वाइव कर पाएगा। ये होता है एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। अब आपको देखो, इसके लिए मैंने पूरी प्लेलिस्ट बनाई है। मैं ऑलरेडी बहुत बार कह चुका हूं कि अगर आपने ये कर लिया तो उसके साथ साथ आप SCIENCE AND TECH के सभी आर्टिकल कर पाएंगे। pr publication पर जाना है, वहाँ की प्लेलिस्ट पर जाना है और प्लेलिस्ट में एक प्लेलिस्ट आएगी SCIENCE AND TECH की। छः पूरे लेक्चर मैंने दिए हुए हैं, छः लेक्चर आप पूरे देखोगे तो आपको समझ में आएगा बायोटेक्नोलॉजी वाला, बायोटेक्नोलॉजी टाइप्स एंड एप्लीकेशन। ये देखो जीएम मस्टर्ड, ये देखो जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड, मतलब पूरा आर्टिकल पूरा लेक्चर मैंने कवर किए गए हैं।
G E A C, ये सब चीज़ें आप देख सकते हो। क्रिस्पर कैश नाइन, ये आपको नहीं देखना है जेनेटिक इंजीनियरिंग, पर मैंने जीन से रिलेटेड पूरे आर्टिकल, पूरे लेक्चर यहाँ पर कवर किए हैं। मैं हमेशा बोलते आया हूँ, अगर आप ये लेक्चर कर लेंगे तो फिर आपका एक दो घंटा हमेशा हर दिन बचेगा जब भी एक नई न्यूज़ लेके आएगा the Hindu genetically modified crop से रिलेटेड। तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ के नोट्स, बुक्स फ्री में अवेलेबल हैं, आप इसको पर्टिकुलर वीडियोस देख सकते हैं, उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप वहां से बुक ले सकते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कुशीनगर। कुशीनगर अगर देखोगे तो यह है यूपी में। यहाँ के एयरपोर्ट को अभी कनेक्ट कर लिया गया है श्रीलंका से डायरेक्टली कनेक्टिविटी। अब क्या मतलब है इसका? कुशीनगरा है, लुम्बिनी है, आप सबको पता है बुद्धिस्ट जो गौतम बुद्ध हैं, पाँच सौ तिरसठ बीसी में उनका जन्म हुआ। अब जन्म हुआ, ठीक है, लुम्बिनी नेपाल में, ठीक है, रुद्र में देवी कुछ विलेज है। अब जब वो उन्होंने फर्स्ट सरमोन दिया अपना, तो उसको कहते हैं धर्म चक्र परिवर्तन। मतलब गौतम बुद्ध के जितने जितने स्टांस हुए ना, जब वो पैदा हुए, जब उन्होंने फर्स्ट सरमन दिया बोध गया में, ठीक है, फिर जहाँ पर उन्होंने महापरिनिर्वाणा अचीव किया, महापरिनिर्वाणा मतलब उनकी जब डेथ हुई 483 बीसी में गौतम बुद्ध की डेथ हुई, और तभी फर्स्ट काउंसिल भी हुई उनकी, ठीक है, उनकी टीचिंग को संसार तक पहुंचाने के लिए। नाउ जब वो डेथ का इंस्टांस था, जब वो उनकी डेथ हुई, तो उस पर्टिकुलर चीज़ को कहते हैं अब इन्होंने महापरिनिर्वाणा अचीव कर लिया है। इसका मतलब क्या होता है, अभी एंशिएंट हिस्ट्री में हमारा चल रहा है, जो हमारे लेक्चर हैं, जो हमारा हड़प्पा बैच है उसमें, तो इसमें क्या होता है कि पर्टिकुलर गौतम बुद्ध ने जो आ, साइकिल है बर्थ और डेथ की, वो अचीव कर ली है, मतलब अब उनने मोक्ष प्राप्त कर लिया है। तो अब जहाँ जहाँ उनके रिलेटेड, गौतम बुद्ध के रिलेटेड महापरिनिर्वाणा, धम्म चक्र, तो यहाँ पर क्या होगा, बुद्धिस्ट टूरिस्ट सर्किट बना दिया। मतलब जो भी बुद्धिज्म फॉलोवर होंगे, जिनको इंटरेस्ट है, तो ये हर पर्टिकुलर जगह जाएंगे। इवन बुद्धिज्म ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत तक रहा, नेपाल तक, चाइना तक, ठीक है, जो बुद्धिज्म के सेक्ट हैं, हिनयान और महायान, ठीक है, एक नॉर्दर्न रिलीजियस माना जाता है, एक साउदर्न रिलीजियस बुद्धिज्म माना जाता है। नॉर्दर्न वाले में चाइना फैला, जापान फैला, ठीक है, साउदर्न वाले में कहाँ फैला, म्यांमार फैला, वियतनाम फैला, साउथ ईस्ट एशिया की बात करूँ, Thailand, Bhutan, Korea, South Korea की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये सब जगह फैलाया गया बुद्धिज्म। अब क्या कर रही है भारत अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ अच्छे रिलेशन बनाने के लिए भी, पहला अच्छा पॉइंट ये है इस पर्टिकुलर न्यूज़ से। अब जो मैं बता रहा हूँ ये समझो खाली, ठीक है। पहला इससे क्या होगा, अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ अच्छे रिलेशन बनेंगे, पहला।
दूसरा मैं बात करूंगा कि जो हमारा टूरिस्ट एक्टिविटी है, टूरिज्म के बेसिस पर हमारी इकोनॉमी भी बूस्ट होगी, क्योंकि हम अभी क्या हुआ, श्रीलंका की एक फ़्लाइट आई कहाँ पर, कुशीनगरा उत्तर प्रदेश में, जहाँ पर बुद्धिस्ट मॉन्क आए, श्रीलंका के मिनिस्टर आए, ठीक है, बहुत सारे स्पोर्ट्स मिनिस्टर आए, इवन डिप्लोमेट्स आए बाहर अलग अलग देश से जहाँ पर बुद्धिज्म प्रैक्टिस किया जाता है, जैसे Mongolia, Myanmar, Vietnam, Cambodia, Thailand, Bhutan, Korea, Nepal और जापान। कोरिया की बात कर रहा हूं तो हमेशा साउथ कोरिया। तो समझ में आ गया ये क्यों बुद्धिस्ट टूरिस्ट सर्किट अभी बनाया जा रहा है। तो आप लोगों को यहाँ से क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। नाउ ये आप कुछ नोट्स हैं जो पर्टिकुलर आपके बहुत हेल्पफुल होंगे UPSC 2022, 2023, 2024 और UPSC मेंस 2021 के लिए भी। अष्ट महास्थान की मैं बात कर रहा हूं, बुद्ध, बुद्धिज्म और जैनिज्म से हमेशा एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। तो ये कुछ आठ जगह हैं जहां पर गौतम बुद्ध की जो लाइफ है वहां एसोसिएटेड है। लुम्बिनी, लुम्बिनी आप सबको पता है जहां उनका जन्म हुआ, बोध गया, सारनाथ, कुशीनगरा आप सबको पता है, महापरिनिर्वाण जहां उन्होंने अचीव किया, बोध गया जहां इनलाइटमेंट जो वो हुआ, सारनाथ फर्स्ट सरमन दिया, सरस्वती, ससांक्य, राजगीर, वैशाली। तो हर जगह मैंने आपके लिए Lumbini, Lumbini is currently located in Kapilvastu district of Nepal, ये बर्थ प्लेस है गौतम बुद्ध का, राइट। सेकंड, बोध गया क्या है, बिहार के पास एक जगह है, निरंजना रिवर है, और यहाँ पर इनलाइटमेंट मिला गौतम बुद्ध जी को। सारनाथ, सारनाथ कौन सी जगह है, डियर पार्क है, इसको मृगदेव, मृगदया, ऋषि पटाना ये कहा जाता है, जहां पर गौतम बुद्ध जी ने अपना सबसे पहला इनलाइटमेंट प्राप्त होने के बाद फर्स्ट सरमन दिया था। और इस पूरे सारनाथ वाला जब फर्स्ट सरमन दिया था, इसको धम्म चक्र परिवर्तन कहते हैं। ये टाइम था, at the time of Buddha it was part of Kashi जनपद, उसमें जनपद महाजनपद चलते थे ना, तो वही है। कुशीनागरा, कुशीनागरा क्या है, ये उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। ये वो जगह है जहां बुद्ध की डेथ हुई थी और महापरिनिर्वाणा अचीव किया था। ये मल्ला जनपद उसमें ही हुआ करता था। सरस्वती उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। It is closely associated with the life of Buddha because Buddha had spent 24 Chaturmas, imply 24 years, because one year has only one Chaturmas between Asad to Kartik, मतलब 24 साल अपने यहाँ पर स्पेंड किए थे। मतलब जल्दी अगर मैं 24 चतुर्मास कह सकता हूँ, ठीक है। एम्प्लॉयज 24 ईयर्स, मतलब यहाँ पर उन्होंने अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा जो है स्पेंड किया था। फिर क्या है, Sankasya, current location Farrukhabad district Uttar Pradesh है।
Uh, it has some faith of Buddhism that Buddha after his death descended from heaven here. Rajgir, Rajgir का अलग है, वैशाली का अलग है। यहाँ पर पढ़ाने वाली बात नहीं है पर्टिकुलर, मैं यहाँ पर आपको नोट्स दे दूंगा हर जगह की। तो आपको ये पर्टिकुलर नंबर ऑफ जो प्लेसेस हैं एसोसिएटेड हैं, अमरावती, नागार्जुन कोंडा, अजंता केव, अंगोरवाट, बोध गया, बोधि ट्री, ठीक है, बोधि ट्री पीपल ट्री है वो जहाँ पर इनलाइटमेंट उन्होंने वो किया, बोरबोदूर, बमियान केव्स, एलोरा केव्स। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ 10 से 12 लिस्ट बनाई है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ये बुद्धिज़्म को आपके नोट्स आपको एनसीईआरटी में दिए ही नहीं गए हैं, तो पर्टिकुलर यहाँ पर मैं डिक्टेट नहीं करूँगा, ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी आप लोगों को तो दूसरे जो पेड यूज़र हैं उनको नोट्स ये मिल ही जाएंगे। फायर एमिशन इतना ज़्यादा हो रहा है, ऑटोमोबाइल से इतना ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, तो सिटी की जो एयर क्वालिटी है पुअर कैटेगरी में आ चुकी है और वर्स भी हो सकती है। नई दिल्ली की बात की जा रही है। अभी 3.07 crore levied as environmental compensation charge for violating dust control measures, ऐसा इन्होंने बोला है, कंपनसेशन दिया भी जाएगा। ये अच्छी बात है कि यार कंपनसेशन दिया जाता है, बट मेजर चीज़ ये है कि दो चीज़ें हैं, एक तो एयर क्वालिटी इंडेक्स और एक है सफ़र। ये दोनों क्या होते हैं इसको जल्दी देख लेते हैं। नाउ एयर क्वालिटी इंडेक्स छह कैटेगरीज हैं, good, satisfactory, moderated polluted, poor, very poor, severe. अभी पुअर की कैटेगरी में है। तो कुछ आठ मेजर पॉल्यूटेंट हैं, ground level ozone, PM ten, PM two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, इनको चेक किया जाता है और उनसे पता लगाया जाता है कि एयर क्वालिटी हमारी कैसी है। 2014 में ये लॉन्च किया गया था सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा in consultation with IIT Kanpur. उसके साथ साथ हम सफ़र भी कर लेते हैं। सिस्टम ऑफ एयर क्वालिटी और वेदर फॉरकास्टिंग एंड रिसर्च है, ये एक नेशनल इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस का, जहां पर मेजर किया जाता है pollution level location specific. Generally ये एनसीआर रीजन के लिए लगाया गया है। ये सिस्टम डेवलप किया आईआईटीएम पुणे ने और आईएमडी ने भी इसमें हेल्प की इसकी। और पर्टिकुलर पॉल्यूटेंट तो बहुत सारे मेजर करता है ये, PM two point five, PM ten, ozone, मतलब एयर क्वालिटी इंडेक्स के दूसरे पॉल्यूटेंट भी हैं जैसे टाउलिन, जाइलिन, मरकरी, बेंजीन, इन सबको ये भी कवर करता है। पहला एडिटोरियल वही है जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, जिस पर पाँच से छः मिनट का मैंने लेक्चर दिया था कि सिंस जून 500 टन से ज़्यादा जो चावल है भारत से जा रहा है, महाराष्ट्र की कोई एक कंपनी होगी फ्रॉड तरीके से बेच रही है, ऐसा सेंटर बोल रही है कि हम इन्वेस्टिगेशन करेगी। और जब यार दूसरे देशों में जाता है तो इससे भारत का ट्रस्ट खत्म हो जाता है। अब भारत से जितने भी कंसाइनमेंट जाएंगे उस पर और ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन की जाएंगी, क्योंकि अगर ये एक कंपनी ने कर दिया है तो अब यूरोपियन यूनियन में भारत की जो इमेज है towards the genetically modified crops वो कम हो जाएगी और दूसरे प्रोडक्ट के लिए भी कम हो जाएगी। जून से अभी देखो चल रहा है अक्टूबर, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, मतलब कुछ चार पाँच महीने से 500 टन से ज़्यादा जो कंसाइनमेंट है वो बहुत सारी दूसरी यूरोपियन कंट्रीज़ में गया और यहाँ पर ये पता लगा कि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप हैं वो फॉल्स हैं, फ्रॉड तरीके से भेजी जा रही हैं। Australia, Belgium, Germany, Italy, Netherland, Spain, UK, US possible destination हो सकती है जहां पर made with the flour. GM free rice that is tagged as organic rice is among India high value export with 63,000 crore annually. हमारा जो ऑर्गेनिक राइस जाता है ना, हमारा जो इंडिया का चावल है उसको ऑर्गेनिक राइस की तरह बेचा जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है दूसरे देशों में, और इससे हमारा सालाना 63,000 करोड़ रुपए का फायदा होता है भारत को। बट अगर ऐसे इंस्टांसेस हुए कि पर्टिकुलर जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप जो है वो फॉल्स जा रहा है, वो सही नहीं जा रहा है, तो इस पर जांच होनी चाहिए। इवन इंडिया ने ये कहा कि हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे साइंटिफिक बॉडीज़ की। हमारा सिर्फ अगर मैं बात करूं, अगर मैंने जो लेक्चर पहले ही बताए उसमें बीटी कॉटन ही ऐसा है जो कॉमर्शियली जो है बनाया जा सकता है भारत में, बाकी कोई भी बीटी कॉटन वही है जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन, ठीक है। बाकी बीटी ब्रिंजल भी कैंसिल कर दिया गया था। तो एट द एंड हम यही करना चाहिए, जो भी हमारी लेबोरेटरीज हैं वहाँ पर चेक करना चाहिए रेगुलर, जो भी एक्सपोर्ट हो रही हैं जीएम क्रॉप से रिलेटेड उनको प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, प्रॉपर एक कमेटी बैठनी चाहिए और रेगुलर इंस्पेक्शन होगा तो हम इससे बच सकते हैं। क्योंकि फर्दर भारत की जो एग्री एक्सपोर्ट में इमेज बहुत अच्छी है एज पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की मैं जब भी बात करता हूँ तो जब भी, और मैं सिर्फ ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की बात नहीं कर रहा हूँ बल्कि इसका इकोनॉमिक वैल्यू है। 63,000 करोड़ रुपए सिर्फ चावल से आ रहा है, सोचो चावल से सिर्फ 63,000 करोड़ करोड़ रुपए आ रहे हैं, कितने ज़्यादा एग्री प्रोडक्ट हैं जो भारत बेचता है। तो try at the end solution यही कहूँगा, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उस महाराष्ट्र की जो फर्म ये बेच रही है उसको पर्टिकुलरली हमेशा के लिए परमानेंटली जो है क्लोज कर देना चाहिए और उस पर फाइन लगाना चाहिए। इंटरनेशनल लेवल पर ये बताना चाहिए कि ये हमने क्लोज कर दी और पर्टिकुलर आगे के ये इंस्टांसेस नहीं होंगे, ताकि भारत की जो इमेज है प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन और इकोनॉमी जो वैल्यू है वो मेंटेन रह पाए। नाउ नेक्स्ट जो एडिटोरियल है वो रिलेटेड है सेम सेक्स रिलेशन के बारे में, एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी के बारे में। तो ये एक अच्छा एडिटोरियल है, हालांकि उतने ज़्यादा पॉइंट नहीं दिए गए हैं। टोटल यही दिया गया है कि जो अभी की हमारी टेक्स्ट बुक है, ठीक है, जो हमारी टेक्स्ट बुक है जिसमें ट्रांसजेंडर पीपल्स के लिए जो स्टेटमेंट दिए जाते हैं, इनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। होमोसेक्सुअलिटी, वर्जिनिटी, इन सब से रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं इनको सुधार करने की बात की गई है जो हमारी टेक्स्ट बुक में मेंशन है।
नेशनल मेडिकल कमीशन ने ये भी बोला, इवन हमारी कोर्ट ने भी ये बोला, जो फॉरेंसिक मेडिसिन है, टॉक्सिकोलॉजी टेक्स्ट बुक है, मतलब जितनी भी मेडिसिन मेडिकल बुक्स होती है ना, उनमें इंप्रूवमेंट की बात की गई है। तो अगर हमें सोसाइटी में चेंज चाहिए, इवन टेक्स्ट बुक में हमें चेंज करना पड़ेगा, जो लोग पढ़ रहे हैं उसमें चेंज करना पड़ेगा। तो एक मेजर स्टेप लिया गया। इवन सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज ने यह भी बोला कि जो सेक्सुअल माइनॉरिटीज़ हैं उनको हैरेस नहीं करना चाहिए, ठीक है, गे, लेस्बियन, राइट, इन सबको। तो इससे एक सोसाइटी में बहुत बड़ा चेंज आएगा। कहीं ना कहीं ये मॉडर्न थॉट्स, अ, जो हैं अगर टेक्स्ट बुक में चेंज गए तो ये सोसाइटी बहुत ज़्यादा हमारी चेंज हो सकती है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है carbon market conundrum at C O P twenty six, conference of parties twenty six. अब देखिए, बहुत बार जो बच्चे हैं वो चाहे उन्होंने एक अटेम्प्ट दिया हो, दो अटेम्प्ट दिया हो या फ्रेशर हो, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को लेकर बहुत बार डाउट उनको क्रिएट होते रहता है। मैं कहूँगा पेरिस एग्रीमेंट। आप कहोगे पेरिस एग्रीमेंट क्या है सर? मैं रैंडम से इस पूरे आर्टिकल को नहीं बताऊंगा, यहां पर मैं बताऊंगा। सबसे पहले ये देखिए, United Nation framework convention on climate change, U N F triple C, ये है क्या, उसके बेसिस पे ये आगे का आर्टिकल समझेंगे और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 भी समझेंगे। और अभी तक जितनी सी ओ पी हो चुकी है ना, आप कहोगे ये अचानक से 26 कैसे आ गया, 1 2 3 4 5 कहाँ हैं, ठीक है, उन सबको डिस्कस करते हैं नोट्स के साथ। नाउ सबसे पहले जानते हैं यूनाइटेड नेशन का फ्रेमवर्क कन्वेंशन क्लाइमेट चेंज है क्या। बात तब की है उन्नीस सौ बयानबे की, और इसको अर्थ समिट, रियो समिट और रियो कॉन्फ्रेंस भी कहते हैं, ठीक है। यूनाइटेड नेशन का कॉन्फ्रेंस था इन्वायरमेंट एंड डेवलपमेंट के लिए, तो ये साइन हुआ था उन्नीस सौ बयानबे में। इसको earth summit, Rio summit, Rio conference कहते हैं। तो समझ में आ गया। कोई कहेगा रियो समिट क्या होता है, तो आप कहोगे 1992 में ये कॉन्फ्रेंस साइन हुआ था। तो इंडिया भी था उसमें, जिसने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को होस्ट किया था of all the three Rio convention on climate change, ठीक है, जिसमें बात की गई थी कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी और जो डेजर्टिफिकेशन है, मरुस्थलीकरण है, इसको कॉम्बैट करने के यहाँ पर तीन चीज़ें यहाँ पर डिफाइन की गई थी कि हाँ हम इन तीन चीज़ों को रोकेंगे। 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानबे से ये फोर्स में आई, रेटिफाई किया गया एक सौ सतानबे देशों के द्वारा, और it is parently treaty of 2015 Paris agreement, जो अभी 2000 अभी जो न्यूज़पेपर में आई है ना, तो इनिशियल में 2015 का पेरिस एग्रीमेंट हुआ था, उसकी पेरेंट ट्रीटी कौन सी है, उन्नीस सौ बयानबे ही वाली है, ठीक है।
अब ये तो हो गया U N F C C C triple C. Major objective तो आप सबको पता ही है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम करना, जो पॉल्यूशन है उसको कम करना। अब बात करता हूँ U N F triple C का, ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती क्या है। सी ओ पी एक्चुअल में एक डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है U N F triple C की, कि आगे क्या करना है। सी ओ पी हर साल मिलती है unless the party decide otherwise. The first C O P meeting Berlin में हुई थी, जर्मनी में उन्नीस सौ पचानबे में, बॉन में मिले थे, ठीक है। The office of COP president normally rotates among the five United Nation regional group which are Africa, Asia, Latin America और कैरेबियन, सेंट्रल ईस्टर्न यूरोप। मतलब ये रोटेशन बेसिस पर उनको प्रेसिडेंसी मिलती रहती है। और जब प्रेसिडेंसी मिलती है, भारत को भी मिलती है एशिया से, सिंपल सी बात है। तो वो तो हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट अभी तक कौन कौन सी हुई है वो डिस्कस कर लेते हैं। देखो, हर साल मीटिंग होती है, बट जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल के आती हैं वही उनको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ नाम दे दिया जाता है। जैसे उन्नीस सौ पचानबे से conference of party one Berlin Germany, पिचानबे से स्टार्ट हुई, छियानबे वाली कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ टू होगी, फिर nineteen ninety seven conference of parties three। अब इसको नाम क्यों दिया जाता है, क्योंकि यहाँ हमने क्योटो प्रोटोकॉल निकाला था, इसमें ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम करने की बात की गई। फिर सीधे 1997 में 2002 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 8, क्यों? क्योंकि ये दिल्ली में हुई थी प्रेसिडेंसी, मैंने बोला ना, तो दिल्ली को सबसे पहले प्रेसिडेंसी कब मिली, फिर 2008 में मिली, राइट। इसे दिल्ली डिक्लेरेशन बोला गया। इसमें यह बात किया गया कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होना चाहिए क्लाइमेट को अच्छा बनाने के लिए। फिर 2007 में हुई conference of parties 13 Bali Indonesia में, फिर सोल में हुई, फिर 2011 में हुई, फिर 2015 में हुई जिसे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 21 कहते हैं, पेरिस एग्रीमेंट भी कहते हैं। इसमें बात की गई कि हमें कहीं ना कहीं 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, जो प्री इंडस्ट्रियल टेम्परेचर था, उससे ज़्यादा बढ़ने नहीं देना है। अब इसमें क्या था, जो रिच नेशन है, जो डेवलप्ड नेशन है, जो अमीर देश हैं, वो क्या करेंगे, कुछ कंट्रीब्यूशन देंगे, ठीक है, पैसे का, टेक्नोलॉजी का, जो डेवलपिंग देश है उनको। फिर 2016 का हुआ, 2017 का हुआ, ठीक है, 2018 का हुआ, 2019 का conference of party twenty five, twenty five Madrid Spain में। There was no concrete plans regarding the growing climatic urgency. अब जो मैं बात करूंगा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 करूंगा। आई थिंक अब आपको यहाँ पर क्लियर समझ में आ चुका होगा हम क्या बात कर रहे हैं, ठीक है। और इसी बीच 2000 जब डोनाल्ड ट्रंप की सरकार थी, उन्होंने कहा कि यार हमें पेरिस डील से विड्रॉ हम करेंगे, हम कंट्रीब्यूशन नहीं देंगे। ऐसा देखिए उसमें ही डोनाल्ड ट्रंप तो यही कहते हैं कि यार ये तो प्राकृतिक चीज़ है, मैन मेड तो हो ही नहीं रहा है कुछ, ठीक है। हालांकि अब सरकार बदल चुकी है, but conference of party same रहेंगी। तो यहाँ पर अब देखिए कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 25 तक कर चुके हैं, 26 होगा यूनाइटेड किंगडम ग्लासगो में, राइट। तो बात यहाँ पर यही आती है, जो 2015 में पेरिस एग्रीमेंट हुआ था ना, उसका आर्टिकल 6 है उसमें ये बोला था हर एक कंट्री को एनडीसी करनी पड़ेगी, यानी कि नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। मतलब हर एक देश क्या करेगा, 2015 में भारत सरकार ने भी बोला था हम इतना ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम करेंगे, इतने पेड़ लगाएंगे। तो ये बहुत अच्छा एक सक्सेसफुल पेरिस एग्रीमेंट मैं कहूँगा सक्सेसफुल रहा, जिसमें हर एक देश ने एनडीसी अपना बोला। भारत ने अभी तक करीबन करीबन 1500 से ज़्यादा, अगर पर्टिकुलर बोलूँ तो 1703 प्रोजेक्ट किए हैं अंडर द सीडीएम, ठीक है, which is the second highest in the world. Developing country जैसे इंडिया, चाइना, ब्राज़ील, उन सब ने carbon market under the clean development mechanism of Kyoto protocol. Total carbon credit known as certified emission reduction issued for the project are around 255 million, which correspond to overall anticipated inflow of approximately 2.55 billion in the country at a conservative price of US 10 per CER। ठीक है, दस डॉलर का एक CER मिलेगा कार्बन क्रेडिट। यहाँ पर क्या होता है, बहुत सिंपल है। पेरिस एग्रीमेंट जब हुआ ना 2015 में, तब यहाँ पर यह बात की गई कि ठीक है, जिसको नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन जो हर एक कंट्री को टारगेट दिए थे कि आपको एमिशन इतना ही करना है। सपोज किसी कंट्री का एमिशन ज़्यादा होता है तो वो क्या कर सकता है, किसी दूसरे देश से जिसका उतना एमिशन नहीं है, भूटान का उतना एमिशन हो सकता है क्या, नहीं हो सकता ना भूटान का, तो भूटान जितना एमिशन नहीं करेगा तो उसके पास सर्टिफिकेट होगा, उसके पास कार्बन क्रेडिट है, तो ये डेवलप्ड कंट्री को क्या करेगा, बेच देता है। डेवलप्ड कंट्री को बेच सकता है, मतलब मार्केट से यूएसए भूटान से खरीद लेगी कार्बन क्रेडिट्स और उसके बदले में इतना एमिशन करेगी और उसके बदले में भूटान को रुपए भी देगी, इन्वेस्टमेंट भी होगा, टेक्नोलॉजी भी उसको ट्रांसफ़र करेगी, राइट। तो वही है, the new market mechanism is much more than a tool for achieving mitigation target under the NDC. अब यहाँ पर क्या कर दिया गया है कि much like its predecessor, it should help the promote sustainable development and assist climate change adaptation. 2026 में ये किया गया है कि जो मार्केट से यहाँ पर बोला गया है कि जो भी कार्बन क्रेडिट खरीदे जाएंगे तो इसमें जो अब कंट्रीज़ हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, वो अब दूसरे डेवलप्ड कंट्रीज़ को नहीं बेच रही हैं, बल्कि अब यहाँ पर वो क्या कर रही हैं, खुद की जो डोमेस्टिक और खुद के टारगेट पूरे करने के लिए अब वो बेच नहीं रही हैं, वो खुद ही यूज़ कर रही हैं उन क्रेडिट्स को। तो मैं ये कहूँगा बहुत ज़्यादा सस्टेनेबल और क्लाइमेट चेंज को इतना ज़्यादा काउंटर किया जा सकता है। अब यहाँ पर टोटल तीन मुद्दे बताए गए हैं, थ्री क्रिटिकल इशू। मैं इसको शॉर्ट में आपको बता देता हूँ, जब ये आ, पूरा इकतीस अक्टूबर से बारह नवंबर के बीच में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हो रही हैं। जब ये इशू आएंगे तब मैं बताऊंगा आपको पूरा क्या क्या फाइनल सॉल्यूशन निकला। सीडीएम ट्रांजिशन, हालांकि अभी मैं पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तीन मुद्दे हैं, सीडीएम ट्रांजिशन, अकाउंटिंग रूल्स और फंड। सीडीएम ट्रांजिशन क्या होता है, जो सर्टिफिकेट वाला होता है ना, इसमें भारत को भी लॉस होगा, तो इस पर क्या रूल्स बनेंगे ये तो हम जब ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 होगी तभी हम पता लगा पाएंगे। सीडीएम का पर्टिकुलर मैंने अभी बोला ना, जो डेवलपिंग कंट्रीज हो जाती है, इवन भारत भी अपने कार्बन क्रेडिट्स बेचती है, उसका रूल्स क्या होंगे, अकाउंटिंग रूल्स, ये इनमें डिबेट होने वाला है। और तीसरा एडेप्टेशन फंड, और जो डेवलप्ड कंट्री हैं क्या वो डेवलपिंग कंट्रीज को पैसा देंगी या नहीं, इस पर भी बात की जा रही है। तो ये पूरा आर्टिकल देख लिया हमने, यहाँ बेसिक से भी देख लिया, U N F triple C क्या है, रियो समिट ये उन्नीस सौ बयानबे में हुआ था, उसके बाद कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होने लगी थी, और उसके बाद कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जितनी हुई थी मैंने लिस्ट वाइज सभी को आप बता भी दिया है। 2008 में भारत में भी हुई थी। अब ना यहाँ पर ये है national security policy, once cyber technology become a key variable in defence politics of nation, land size of GDP size are irrelevant. यहाँ पर पूरा वही प्री हिस्ट्री से बताया गया है, तो किस तरह से साइबर टेक्नोलॉजी का हमने यूज़ करना चाहिए, ठीक है, आ, जो साइबर रॉन्ग्स होते हैं, साइबर सेल का बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट करना चाहिए, इनोवेशन करना चाहिए ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। रिपीटेड यहाँ पर पॉइंट दिए गए हैं। सुब्रमण्यम स्वामी जी का ये पूरा आर्टिकल दिया गया है। National security as its root in the twenty first century will depend on the mind blogging skills in four dimension. National security policy की बात की जा रही है, ठीक है, वही प्री हिस्ट्री से बात की गई है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है नहीं। जब ये होगा दोबारा ये आने वाला है, फिर से हम इसको डिस्कस करेंगे। हालांकि इसमें यही बताया गया है चाइना अपनी साइबर सिक्योरिटी बढ़ा रहा है, पेगासस के बारे में जिक्र यहाँ पर किया नहीं गया है, बट पेगासस के बारे में जिक्र करना चाहिए। पर्टिकुलर हैकिंग इतनी ज़्यादा हो रही है, तो प्रैक्टिकल हम क्या कर सकते हैं, किस तरह से साइबर जो क्राइम्स हैं उनको रोक सकते हैं, इसकी बात की गई है। अलग अलग रैंडम फैक्ट भी दिए गए हैं इस पूरे आर्टिकल में, पंचतंत्र वगैरह ये सब चीज़ें, पुरानी कहानियाँ, ठीक है, पॉलिटिशियन ने लिखी हैं तो चलो चलेगा ये। अब मैं सबसे पहले नोट्स में दो आंसर राइटिंग आपको दिखाता हूं। देखो, AI artificial intelligence in cyber security can provide robust protection and generate rapid response to cyber threat. जो पूरा आर्टिकल दिया ना उस पर हम ऑलरेडी चौदह सितंबर को पूरी आंसर राइटिंग कर चुके हैं, ठीक है, क्योंकि मैं तो सिर्फ ऐसा फोकस नहीं करता कि सिर्फ आंसर राइटिंग, सिर्फ आपको एडिटोरियल रटा देने हैं बस, ऐसा नहीं। उससे क्या एडिटोरियल से आप आंसर राइटिंग कर पा रहे हैं ये सबसे ज़्यादा मैटर करता है। तो चौदह सितंबर की आंसर राइटिंग देख सकते हैं। उसके बाद ग्यारह अक्टूबर की वही है कोल क्राइसिस इन इंडिया, इसके पीछे कारण क्या है, सॉल्यूशन इसके क्या होंगे। कोल क्राइसिस की क्यों बात हमने की, क्योंकि यहाँ पर एक आर्टिकल आया हुआ है। नाउ यहाँ पर ये आर्टिकल ग्लोबल टैक्स रिवॉल्यूशन, आप सबको हाल में ही पता होगा कि अभी कुछ देश मिलके आए, उन्होंने बोला कि अब कोई भी जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी है उनको पंद्रह परसेंट तक टैक्स देना पड़ेगा हर जगह।
अभी तक क्या करती थी, बहुत सारी ऐसी कंपनीज थी जैसे वो क्या करेंगी, यूएसए की कंपनी है बट वो अपना जो सेटअप करेंगी वो वियतनाम में करेंगी। क्यों? वियतनाम में उनको टैक्स बहुत ज़्यादा कम देना पड़ता था। तो इससे क्या होता था, जो डेवलप्ड कंट्री है या जहाँ की वो कंपनीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा लॉस सफ़र करना पड़ता था। तो अभी यहाँ पर ग्लोबल टैक्स रिवॉल्यूशन की बात की गई है कि अब जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज़ होंगी ना, चाहे वो वियतनाम जाएं, कहीं पर भी सेटअप करें अपना काम, उनको पंद्रह परसेंट तक टैक्स देना ही पड़ेगा। अब इससे क्या होता है, जो करप्शन है, करप्शन है, जो सेल कंपनीज़ हैं, जो फ्रॉड कंपनीज़ होती हैं, अब वो जो हैं वो बंद हो जाएंगी। कहने का मतलब क्या है वो मैं आपको नोट्स के बेसिस पर भी फिर से इसको समझाता हूँ। हालांकि पूरे आर्टिकल में वही दिया गया है कि minimum 15 percent global tax, global tax, global tax, ठीक है। अब क्या होगा ये मैं दिखा देता हूँ। जैसा मैंने फोकस किया कि मैं UPSC मेंस पे ज़्यादा समझता हूँ कि आपको उसका मेंस का टॉपिक कैसे लिखना है वो पता, पता होना चाहिए। अब इससे क्या होगा, India is likely to benefit from global minimum. अब पंद्रह परसेंट जब टैक्स एमएनसी देंगे तो भारत को फ़ायदा मिलेगा। क्यों? भारत का ना ही टैक्स कुछ ऐसा है छः सात प्रतिशत वियतनाम की तरह, भारत का टैक्स पहले से चौदह से सोलह परसेंट के बीच में था। तो अब जो कंपनीज़ हैं वो चाहेंगी कि यार जहाँ पर ऑलरेडी इतना टैक्स है वहाँ पर हम सेटअप करें, तो जहाँ पर अब पंद्रह परसेंट तो देना ही है, इंडिया उनके लिए एक अच्छी लोकेशन भी हो जाती है, तो इंडिया में इन्वेस्टमेंट आ सकती है अच्छी। हालांकि इसके साथ साथ ये इक्वलिटी भी प्रमोट करेगा। कैसे? क्योंकि अभी तक जितनी भी कंट्रीज थी वो ज़्यादा चाहती थी मैं ये वियतनाम, इंडोनेशिया यहाँ इन्वेस्ट करूँ, क्योंकि यहाँ पर इन्वेस्ट करके उनको छः से सात परसेंट देना पड़ता था सिर्फ प्रॉफिट का अपना। बट अब क्या है, इक्वलिटी कैसे प्रमोट होगी, चाहे वो किसी देश में भी अपनी कंपनी सेटअप करें, उनके अपने प्रॉफिट का पंद्रह परसेंट तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। इंडिया को फ़ायदा है, बट इसके साथ साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं कि bring global consensus, bringing all the major nation on the same page. अब ये सभी देश मानते हैं या नहीं, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। छोटी कंट्रीज़ को अब घाटा हो जाएगा यार। कैसे? क्योंकि यार उनकी मेजर इकोनॉमी तो इसी से चलती थी, जहाँ पर जैसे आयरलैंड जैसी कंट्री बारह परसेंट टैक्स लगाती थी वो, अब ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी वहाँ है, वहाँ से हटना शुरू कर देंगी कंपनीज, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा छोटी कंट्रीज़ को यहाँ पर घाटा है। अब ज़्यादा से ज़्यादा हर जगह पंद्रह परसेंट है, तो कहीं ना कहीं अब टैक्स इवेजन में लोग सोचेंगे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स छुपाने की कोशिश करूं, ठीक है। तो ये चैलेंजेस हैं और सॉल्यूशन भी हैं। पेज नंबर नाइन में देखो, ये बीजेपी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, बट एक जो दुखद खबर है ये आ रही है अपने उत्तराखंड से, देहरादून नई दिल्ली लैंड। देखो कितने लोग मारे गए हैं, बावन लोग। और वर्स्ट यहाँ पर यार जब से हम हैं यहाँ पर, माना जा रहा है 1897 से ये सबसे लगातार बहुत तेज़ बारिश थी। हर एक डिस्ट्रिक्ट को अफेक्ट किया। इवन हमारे यहाँ भी चंपावत डिस्ट्रिक्ट में 10 से ज़्यादा जो लोग हैं वो मारे गए हैं। पूरे उत्तराखंड में कितने हो गए हैं फिर? बावन से ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई है लैंडस्लाइड से, ठीक है। नैनीताल ही डिस्ट्रिक्ट में 28 से ज़्यादा, ठीक है। तो जितने भी लोग उत्तराखंड से हैं वो सेफ रहें। वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करें, और बहुत सारे यार हमारे जो पेड यूज़र हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा विशेष दी हैं कि सर टेक केयर वगैरह, ठीक है। Shubham Mishra thank you, Dikshika thank you, Amit Kumar thank you, Sarita thank you, Rishi Tiwari thank you, Rupendra thank you, Safuga Khatun thank you, Hiral Solanki thank you, Sangram Singh thank you, Manpreet, Shiva, Khushboo thank you, Poonam Patel, Jyoti Moy, ठीक है। और जो हमारे बहुत सारे हैं, हैंडा जी थैंक यू, ठीक है, प्रीति पांडे, इंदु, हिमानी शर्मा, ठीक है, प्रियंका पटेल, अफन अली। तो यहाँ पर सभी लोगों को थैंक यू बोलूँगा जिनकी इतनी विशेष आई। तो अब वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करते हैं। वर्ल्ड लेवल की alignment of US India interest make a great difference बंद। हालांकि देखिए China not an an Olympian power says Biden envoy nominee to Beijing. यहाँ पर बात की गई है इंडिया और यूएस के रिलेशन आगे बढ़ रहे हैं। हालांकि अभी ये मुद्दा वही है, टेक्नोलॉजी, गेम्स, स्पोर्ट्स, डिफेंस, इन सब का, ठीक है। Jailed Russian opposition leader wins top European Union prize. हालांकि ये हमें अभी करना नहीं है, यूरोपियन यूनियन प्राइज कौन सा है ये पर्टिकुलर इंडिया के बेसिस पर पूछा नहीं जाता है, बट अभी हम लास्ट में इसको करेंगे। बट कहाँ कहाँ पर अभी अनस्टेबिलिटी क्रिएट हुई है, जैसे सीरिया में 27 लोग मारे गए हैं रेबल टेरिटरी के बेसिस पे। अब जैसे यहाँ पर यार बा-, उत्तराखंड में 52 लोग मारे गए हैं, सीरिया में ये हर दिन का, अ, जो वर्स्ट सिनारियो देखने को मिलता है। ना हुआ क्या था इनके बारे में बता देता हूँ मैं। एलेक्सी नेवलेनी, रशिया में इन्होंने व्लादिमीर, अ, पुतिन के जब रेजिम चल रहा है तो उस पर जितना ज़्यादा करप्शन चल रहा है तो उस पर सोशल मीडिया पे उन्होंने आवाज़ उठाई, उसके बेसिस पे इनको जेल भी डाला गया, पॉइजन दिया गया। But jailed Russian opposition leader wins top European Union prize. European Union की पार्लियामेंट ने भी इनको प्रेज किया, ठीक है, बहुत बड़ी बात होती है। High oil prices will sap global recovery, धीरे धीरे बढ़ रहे हैं यार, ग्लोबल रिकवरी जो हो रही है उससे कम हो सकती है, क्योंकि यार जितने ज़्यादा अगर हाई प्राइसेस होंगे ऑयल के, इवन इंडिया में भी, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमी जो दूसरा एक्सपेंडिचर है हमारा वो सब तो यार तेल खरीदने ही में चले जाएगा, बाकी चीज़ों का क्या होगा। तो कहीं ना कहीं ऑयल प्राइसेस में कंट्रोल करने की ज़रूरत हमें देखनी पड़ेगी। नाउ कुछ कमेंट पढ़ लेते हैं। अनिकेत कहते हैं very compact, noteworthy, time saving daily news for vast newspaper, thank you for efforts. हम देखिए, अ, थैंक यू अनिकेत, हम इसी पर फोकस करते हैं जनरली नोट्स पर। I wanted to ask question, why age relaxation give to S C S T O B C, my question not relate to reservation.
देखिए इससे पहले भी अगर आप देखोगे यार, अभी भी बहुत सारी सब कास्ट हैं S C S T O B C में जो मार्जिनलाइज्ड हैं, वल्नरेबल हैं, इसलिए उनको रिलैक्सेशन दिया जाता है। आ, सर लैंग्वेज देखो, अगर देखोगे ना, अभी ये वास्ट मेजोरिटी है जो पढ़ ही नहीं पाती हैं, सोचो। Sir language and writing skill को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं? जैसे आंसर राइटिंग टाइम मुझे वर्ड्स भूल जाते हैं और कई बार मेरे आंसर में क्वालिटीज़ नहीं होती है, मीन्स पढ़ने वाला इंप्रेस नहीं होता है, please guide sir. Rohit Pandey, ये सभी के साथ होता है इनिशियल में। मैं कहूँगा यार जैसे मैथ्स में प्रैक्टिस चाहिए होती है ना, वैसे ही रोहित पांडे इसमें भी प्रैक्टिस चाहिए होती है। लैंग्वेज और राइटिंग स्किल पहले दिन आप प्रैक्टिस करोगे, अगर लगातार तीन महीने हो जाएंगे लिखते लिखते, ठीक है, तो आप जल्दी अच्छा इंप्रूव करेंगे। और आपको वर्ड्स भूल जाते हैं ठीक है लिखने में, बट इनिशियल में तो आपको वर्ड भूलना ही नहीं है ना, आपको देख के लिखना है, ठीक है, आपको देख के लिखना है। सर आप ग्रीन मेन पॉइंट हाईलाइट करा दीजिए, रेड सर्कल से बेटर समझ में आएगा। Okay sir please solve my problem. जैसे मेरा UPSC चाइल्डहुड ड्रीम है और मैं इसके लिए सीक्रेटली प्रिपरेशन भी कर रही हूँ, बस मैंने अपने पेरेंट्स बताया and they agree with it and this is my last year graduation, but some of my family members asking graduation के बाद क्या करना है। I said I will prepare for competition. Sir UPSC के प्रिपरेशन के बारे में मैं किसी को बता नहीं चाहती, इससे डील कैसे करूं? बिल्कुल भी मत बताओ यार, बिल्कुल भी मत बताओ। मेरा UPSC एसएस टू ड्रीम वाली एक प्लेलिस्ट देख लो, आपको पूरा समझ में आ जाएगा क्या करना है, ठीक है। यू प्लेलिस्ट पे जाओ, एस एस टू ड्रीम्स लिखो, ठीक है, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। नाटो हेडक्वार्टर बेल्जियम। सर आपने बीस अक्टूबर का न्यूज़पेपर नहीं दिया, इट्स सो वेरी वेट यार, बता दिया इनिशियल में, ठीक है। भैया आप ये भी लिखा करो कि कौन सी न्यूज़ कौन से पेपर से रिलेटेड है, I request you. Okay Rupali sir please बीस अक्टूबर न्यूज़ बताइए, ठीक है, इसको कर देंगे सर, बीस अक्टूबर न्यूज़ वीडियो, ओके प्लग इसको करते हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे, thank you, have a nice day.